Hello friends, welcome to Target and Goal. Friends, इस वीडियो में हम उत्तर प्रदेश की बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएँ पढ़ेंगे। इसका मतलब है कि जितने भी हमारे यहाँ पे बांध हैं उत्तर प्रदेश में, उन सारे बांधों की स्थिति को, उनकी किस नदी पे बने हैं, ये सारा कुछ हम इसमें से जानेंगे। फ्रेंड्स, इसके पहले वाले वीडियो में हमने नदी प्रवाह तंत्र पढ़ाया था। यूपी में जो नदी प्रवाह तंत्र है, तो उसमें हमने गंगा, यमुना, उनकी सहायक नदियाँ और कौन नदी कहाँ से निकलती है, कहाँ मिलती है, ये सारा कुछ हमने उसमें बताया था। तो यदि आपने उसको नहीं देखा है तो उसको भी देख लें, ताकि इस वीडियो में आपको थोड़ा सा वो सहायक हो सके। और यदि इस चैनल पे फ्रेंड्स आप नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर लें। देखिए, जो बांध हैं, बांधों को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जब हमारी पंचवर्षीय योजनाएं बनी थी शुरुआती में, तो पहली पंचवर्षीय योजना में ही हमने बांधों के ऊपर काम करना शुरू कर दिया था। और पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ये कहा था कि ये हमारे आधुनिक भारत के मंदिर हैं। तो आप समझ सकते हैं कि इन बांधों की कितनी बड़ी भूमिका है। अच्छा, इनको बहुउद्देशीय परियोजना क्यों कहते हैं? अब बहुउद्देशीय परियोजना का मतलब है जिसका एक से अधिक उद्देश्य हो। तो बांधों के अधिक उद्देश्य क्या क्या हैं? देखिए, जब हम बांध बनाते हैं तो क्या करते हैं कि जैसे नदी का कोई एक प्रवाह है, तो हमने यहाँ पर क्या किया, बांध बना दिया। तो इससे ये जो इसका वाटर लेवल है, स्तर है, वो क्या होता है, ऊपर अप कर जाता, उठ जाता है। अब इसमें से हम क्या क्या देखिए कर सकते हैं। हम एक तो यहाँ से विद्युत संयंत्र लगा सकते हैं। तो विद्युत संयंत्र लगाएंगे और हम यही वाला पानी एक तेजी रफ्तार से धार से गिरा के हम बिजली पैदा कर सकते हैं। दूसरी चीज़ हम क्या करते हैं, हम यहीं से नहरें निकाल देते हैं जो कि इरिगेशन या सिंचाई के लिए उपयोगी हो जाती हैं। और हम क्या करते हैं कि अगर पानी की, पेय पानी की सुविधा अगर हमें करना है तो वो भी हम इसी माध्यम से कर सकते हैं आसानी से। इसके साथ साथ हम मछली पालन भी फ्रेंड्स कर लेते हैं। तो हम बांध बना के एक ही उससे कई उद्देश्य अपने पूरे कर पा रहे हैं, इसलिए इस परियोजना, इन जो परियोजनाएं हैं इनको हम बहुउद्देशीय परियोजना कहते हैं। अब देखिए, उत्तर प्रदेश में ये बहुउद्देशीय जो परियोजना है वो किस किस नदी पर बनी है, कहाँ कहाँ पर बनी है और उनकी क्या स्थिति है, इसको हम थोड़ा सा पहले मैप में देखेंगे, फिर हम आपको एक लिस्ट बताएंगे। देखिए, बहुत सारे छोटे-छोटे बांध हैं जो एग्जाम में तो पूछ लिए जाते हैं, लेकिन इस मैप में वो इंडिकेट नहीं किए गए होंगे क्योंकि वो छोटे-छोटे बांध हैं, है ना, तो उतना पॉसिबल इसमें नहीं हो पाता। इसलिए इसमें जो बड़ी-बड़ी जो परियोजनाएं हैं यूपी के अंदर, है ना, यूपी के बाहर नहीं, तो उससे संबंधित जो भी कंटेंट है उसको हम यहाँ पर देखेंगे। तो हम यहाँ पर सबसे ऊपर से देखना शुरू करते हैं, ठीक है। तो आप जानते हैं कि सबसे जो उत्तरी जिला है वो है सहारनपुर। सहारनपुर के बाद इधर आए तो मुजफ्फरनगर और इधर आए तो बिजनौर। देखिए, तो ये जो बिजनौर है, बिजनौर में रामगंगा परियोजना है, और वहाँ पर एक धामपुर जगह है, है ना, तो वहाँ पर है, बिजनौर में धामपुर जगह है। तो रामगंगा परियोजना वहाँ पे है और ये रामगंगा नदी पर स्थित है। ये जो है इसे जो बांध जो बना है उसको काठी बांध कहते हैं। इसको हम लिस्ट में भी आगे देखेंगे फ्रेंड्स, है ना। तो ये रामगंगा जो परियोजना है, अगर ये सीधे सीधे पूछे तो आपको मालूम होना चाहिए कि ये बिजनौर में है, ठीक है। चलिए उससे नीचे आते हैं। तब आप यहाँ पर थोड़ा सा एक बड़ा क्षेत्र देखिए, ये क्षेत्र देखिए पूरा फ्रेंड्स, ये ये क्षेत्र, ये क्षेत्र है फ्रेंड्स शारदा नदी के द्वारा एक परियोजना, मतलब शारदा नदी में एक परियोजना शुरू की गई है जिसे हम कहते हैं शारदा जल विद्युत परियोजना। शारदा जल विद्युत जो परियोजना है ये नेपाल से निकलने वाली जो शारदा नदी या काली नदी है उस नदी पर बना हुआ है। हमने पिछले वाले वीडियो में नदी की पूरी स्थितियां आपको दिखाई थी। तो ये देखिए उसी, मतलब ये दोनों की संयुक्त परियोजना जैसी है, जैसे नेपाल और इसकी। और ये बहुत बड़ा क्षेत्र, ये देखिए पूरा क्षेत्र, ये जहाँ पे आपको इस तरह से मार्क करके दिखाया गया है ये क्षेत्र, ये क्षेत्र, इस पूरे क्षेत्र में फ्रेंड्स सिंचाई होती है इसी शारदा परियोजना से। तो ये शारदा परियोजना जो है ये सबसे बड़ी नहर प्रणाली है उत्तर प्रदेश, अगर सिर्फ उत्तर प्रदेश भर की बात करते हैं तो ये क्या है, सबसे बड़ी नहर प्रणाली है जिससे बहुत ज़्यादा ज़िले लाभान्वित होते हैं। आप इसमें से देख रहे हैं कि ऊपर से बरेली हो गया और ये पीलीभीत है, सहारनपुर है, खीरी है, सीतापुर है, हरदोई, बहुत सारे ज़िले यहाँ तक लखनऊ, रायबरेली, प्रतापगढ़ और इलाहाबाद तक, यानी अपने प्रयागराज तक के जो ज़िले हैं ये इसमें से इन्वॉल्व हुए। अब देखिए एक परियोजना इधर देखते हैं मथुरा की। तो मथुरा की परियोजना को जो है वो है गोकुल बैराज परियोजना। ये यमुना नदी पर बनी है फ्रेंड्स, और मुख्यतः इसका जो यूज है वो है पेयजल के लिए। हमने आपको बताया था कि पेयजल के लिए भी इनका प्रयोग किया जाता है बांधों का। तो पेयजल के लिए ये प्रयोग की गई परियोजना है जिसका नाम है गोकुल बैराज परियोजना और ये मथुरा में स्थित है। और देखिए परियोजना हम देखते हैं और इसके नीचे अगर आए तो एक है मौदहा बांध। देखिए हमीरपुर जो जिला है, हमीरपुर में एक ये मौदहा एक तहसील है। इस तहसील में एक नदी है बिरमा। बिरमा एक बहुत सी छोटी सी नदी है वैसे, और यही इसी नदी पर एक बांध बनाया गया है जिसे मौदहा बांध कहते हैं। इस मौदहा बांध से जो आसपास का क्षेत्र है वहाँ पर सिंचाई इसके माध्यम से फ्रेंड्स की जाती है।
और उसके देखिए नीचे आते हैं हम तो हमें एक परियोजना यहाँ पे महोबा में मिलती है। महोबा में जो परियोजना है वो है अर्जुन बांध बना हुआ है और वो अर्जुन नदी पर बना है, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन ऐसे पूछे कि अर्जुन बांध कहाँ है या अर्जुन परियोजना का कहाँ पे है, तो आप बता देंगे कहाँ पे, महोबा है। इसको याद आप ऐसे कर सकते हैं कि अर्जुन क्या था, बहुत बड़ा धनुर्धर था, और महोबा में क्या था, महोबा में आल्हा उदल बहुत बड़े वीर थे, तो महोबा को आप मतलब अर्जुन से जोड़ सकते हैं। तो अर्जुन बांध कहाँ पे है, महोबा पे है, ठीक है। और चलिए नीचे आते हैं हम, तो देखिए ललितपुर, ललितपुर ऐसा जिला है जो मध्य प्रदेश से तीन ओर से घिरा है फ्रेंड्स। सिर्फ वो एक ओर से झांसी से मिलता है, बाकी ये पूरा जो इधर का क्षेत्र है ये पूरा एमपी का क्षेत्र है। तो यहाँ पर देखिए क्या है कि राजघाट बांध परियोजना है एक, जो कि बेतवा नदी पर बनी है। और ये राजघाट बांध परियोजना सिर्फ उत्तर प्रदेश की नहीं बल्कि मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश दोनों की संयुक्त परियोजना है फ्रेंड्स। तो राजघाट जो परियोजना है, राजघाट बांध परियोजना है, वो कहाँ पे है, ललितपुर पे है। और किस नदी पे बनी है वो, बेतवा नदी पर बनी। इसके बाद उसी के देखिए बगल से, जैसे मैंने बताया कि ललितपुर और ललितपुर से ऊपर सिर्फ एक ही जिला झांसी से जुड़ा हुआ है ये। तो यहाँ पर एक बांध है फ्रेंड्स, माता टीला बांध। एग्जाम में फ्रेंड्स कई बार पूछा गया है ये, और इसको हम लक्ष्मीबाई बांध भी कहते हैं, माता टीला बांध को। तो ये कहाँ पे है, ये बेतवा नदी पर बना हुआ है। और फ्रेंड्स ये एक मतलब उसकी सहायक नदी हम कह सकते हैं कि ये पथराई है, तो उधर ये पथराई नदी देखिए, जैसे पथराई नदी थोड़ा सा निकली और ये बेतवा नदी, तो वहीं पर ये क्या किया गया है, बांध को बना दिया गया है। तो वो जो अगर सीधे सीधे पूछता है माता टीला बांध कहाँ पे है, आपको पता होना चाहिए कि झांसी पे, और उसकी जो मुख्य नदी है फ्रेंड्स वो कौन सी है, बेतवा नदी। चलिए अब देखिए हम यहाँ से अब थोड़ा सा आते हैं पश्चिम की ओर कि पश्चिम में कौन-कौन सी परियोजनाएं किस प्रकार से हैं। तो देखिए सबसे अगर हम बात करते हैं कि अगर पूर्व की ओर हम जा रहे हैं, पश्चिम की ओर नहीं, पश्चिम तो अभी देख लिए हम, तो सबसे पूर्वी जिला यहाँ पर बलिया है देखिए, है ना। तो एग्जाम में ये भी पूछता है कि सबसे पूर्वी जिला तो बलिया है। यहाँ पर देखिए आपने सुना होगा एक गंडक नदी का नाम, है ना। तो गंडक नदी जो है वो कोसी नदी के पास में ही है। कोसी नदी को क्या बोलते हैं, बंगा उसका बिहार का शोक बोलते हैं, है ना, क्योंकि वो बहुत सारा मलबा लाके और अपना मार्ग बदल लेती है। उसी के बगल से गंडक नदी है। गंडक नदी नेपाल से निकलती है और वो जो नदी है तो उसी में एक परियोजना बनाई गई है जिसे हम कहते हैं फ्रेंड्स क्या, गंडक परियोजना। और इससे जो लाभान्वित है वो अपना यूपी और बिहार। तो यह परियोजना जो मुख्यतः है नेपाल में ही स्थित है, क्योंकि नेपाल से ही ये नदी निकलती है, वहीं पर ये परियोजना बना दी गई है। तो हम ये भी कह सकते हैं कि भारत और नेपाल की संयुक्त परियोजना है गंडक। और इससे यूपी के देखिए महाराजगंज हो गया, जैसे कुशीनगर हो गया, देवरिया हो गया, गोरखपुर हो गया, ये क्षेत्र इसी से क्या होते हैं, सिंचित होते हैं, ये वाले क्षेत्र है ना, ये वाले जिले। और बिहार का काफी बड़ा क्षेत्र इससे क्या होता है, सिंचित होता है। अब देखिए दक्षिण की ओर आते हैं तो दक्षिण में हमें मालूम है कि सबसे जो दक्षिणी जिला है वो तो क्या है, सोनभद्र है, ठीक है। यहाँ पर और ऊपर आते हैं तो देखिए एक है चंदौली जिला, चंदौली में एक है मूसा खान बांध। तो उत्तर प्रदेश एवं बिहार की ये संयुक्त परियोजना है फ्रेंड्स, और ये कर्मनासा नदी पर बनी है। मतलब कि ये जो परियोजना है या ये बांध है मूसा खांद बांध, ये कहाँ पे है, कर्मनासा नदी पर बना हुआ है और ये चंदौली जिले में है। और ये बिहार और उत्तर प्रदेश दोनों की सहायक परियोजना है। इसके बाद देखिए यहाँ पे सोनभद्र, तो सोनभद्र जो है यहाँ पर बहुत ज़्यादा या कहें कि बहुत ही महत्वपूर्ण परियोजनाएं हैं फ्रेंड्स। जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पर एक रिहंद परियोजना है, तो रिहंद परियोजना रिहंद नामक एक नदी है उसमें बना हुआ है। और इसके बनने से जैसे कि मान लीजिए इसमें जो बांध बनाया गया, इसके बांध बनने से एक बड़ा सागर का निर्माण, देखिए सागर या झील जो होती हैं दो तरह की होती हैं, कृत्रिम और मानव निर्मित। तो जब हम क्या करते हैं कि बांध बना के पानी को बहुत ज़्यादा मात्रा में इकट्ठा कर देते हैं तब भी वो एक झील का निर्माण हो जाता है और इसे कृत्रिम झील कहते हैं। तो अपने अगर हम पूरे इंडिया के जियोग्राफी में भी अगर बात करेंगे तो वहाँ पर भी हम गोविंद बल्लभ पंत सागर की बात करते हैं जो मानव निर्मित झील कहलाती है। तो रिहंद परियोजना से जो निर्मित है ये है, और फिर इसके साथ साथ में जो सिंचाई का क्षेत्र है पूरा इसमें से बहुत अधिक मात्रा में ये कवर करता है। यहीं पर एक नदी है फ्रेंड्स, दूधी नदी। तो ये दूधी नदी या फिर हम कहें कि दूधी परियोजना है, तो ये कन्हार नदी नाम से है वैसे ये। तो दूधी परियोजना या फिर कन्हार बांध जो है वो कन्हार नदी पे है, इसको हम दूधी भी कहते हैं या दूधी नदी भी कहते हैं। तो ये परियोजना भी कहाँ पे है, सोनभद्र पर है। मिर्जापुर में फ्रेंड्स एक परियोजना है जिसे हम कहते हैं मेजा जलाशय बांध, है ना, मेजा जलाशय बांध जो कि बेलन नदी पे है। देखिए ये जो बेलन नदी है ना फ्रेंड्स, ये बेलन नाम की जगह बहुत महत्वपूर्ण है। क्यों? क्योंकि इसमें से प्रागैतिहासिक काल के बहुत सारे इसमें साक्ष्य मिले हैं फ्रेंड्स। तो जब हम वैसे डिस्कस करेंगे हिस्ट्री को इसमें से, वनडे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो वहाँ पर हम इसकी बात करेंगे। तो देखिए मिर्जापुर में ये मेजा जलाशय है, मिर्जा और मेजा, ठीक। तो इस प्रकार से इसको हमने मैप में जो मुख्य मुख्य परियोजनाएं थी इनको देखें। अब देखिए हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं कि जो भी बांध हैं वो बांध कहाँ पे बने हैं, किस नदी पर बने हैं और उसका निकटतम जो नगर है वो कौन सा है, है ना, जिला कौन सा है, इसको यहाँ पर हम देखेंगे। तो हम स्लाइड बाय स्लाइड फ्रेंड्स इसको देखते जाएंगे। आप इन स्लाइड्स को एक बार क्या कर सकते हैं कि अगर चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। मैं आपके लिए इसको थोड़ा सा देखिए छोटा कर देता हूँ। हाँ, तो देखिए ये अब इसमें से फिट है। अगर आप चाहें तो अब स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। चलिए तो देखते हैं इसमें से कौन-कौन से बांध हैं, उनके नाम क्या हैं और किस नदी पर हैं और उसका निकटतम नगर क्या है। तो एक है फ्रेंड्स जिरगो जलाशय बांध। ये जिरगो जलाशय बांध जो है ये जिरगो नदी पर है और ये मिर्जा, मिर्जापुर के पास है। इसको देखिए थोड़ा सा ऐसे समझ सकते हैं। देखिए इसमें भी उड़नतारा है ना, इसमें भी उड़नतारा हो गया और इसमें भी मिर्जापुर में भी उड़नतारा हो गया, है ना। तो जिरगो कहाँ पे है? जिरगो नदी पर है और मिर्जापुर में है। माता टीला बांध या लक्ष्मीबाई बांध मैंने अभी बताया था आपको कहाँ पे है, ये बेतवा नदी पर है और ललितपुर के पास है, ये ललितपुर में ही है। एक है देखिए रिहंद बांध, है ना। तो रिहंद बांध भी अभी हमने डिस्कस किया था, नीचे सोनभद्र में देखा था, है ना। तो देखिए ये पिपरी और सोनभद्र इसके पास के जिले हैं और ये रिहंद नदी पर है। इसके बाद देखिए हमने ये मूसा वाला भी देखा था, है ना, मूसा कहंद, ये कहाँ था? कर्मनासा पे था और चंदौली इसका जिला था। रामगंगा बांध हमने फ्रेंड्स देखा था ऊपर से उत्तर से जब शुरू किया था, तो ये कहाँ पे था? देखिए बिजनौर पे था, है ना। हमने बताया था कि देखिए ये सहारनपुर हो गया, ये मुजफ्फरनगर हो गया, ये बिजनौर हो गया। और आगे देखिए रामगंगा काठी बांध, ये रामगंगा नदी पर है और ये किस में है? बिजनौर पे। देखिए इसको हमने वहां डिस्कस नहीं किया था, है ना। तो इस प्रकार से ये यहाँ पे है। अगला देखिए कन्हार बांध, कन्हार नदी पे है और ये भी कहाँ पे है? सोनभद्र पे है। अगली देखिए एक स्लाइड में हमने और बना के रखे हैं जो और महत्वपूर्ण थे। देखिए मेजा, मेजा की हमने बात की थी कहाँ पे? बेलन नदी पे था, जिसको हमने बताया था कि इसमें से कई सारे अवशेष मिले हैं, है ना। तो ये, लेकिन ये इसका जो जिला है ये मिर्जापुर है। और यहाँ पे देखिए सरयू बांध, सरयू नदी पर है, बहराइच जिला है इसका। और ये पथराई बांध, ये पथराई नदी पे है, ये झांसी पे है। और एक राजघाट बांध, ये कहाँ पे? देखिए बेतवा में बना है और ललितपुर में है।
मौदहा बांध, अभी हमने इसके बारे में बात की थी, है ना, बिरमा नदी पे है और ये हमीरपुर इसका जिला है। अर्जुन बांध, ये अर्जुन नदी पे है और कहाँ पे है, महोबा पे है। अर्जुन और हमने आल्हा उदल को जोड़ा था, है ना। और देखिए एक ये क्या है, बाण सागर बांध, तो बाण सागर कहाँ, सोन नदी पे है। और ये देखिए ये शहडोल मध्य प्रदेश में है बाण सागर, लेकिन इससे चूंकि हमारे यूपी का भी क्षेत्र लाभान्वित होता है इसलिए हमने इसको इसमें पॉइंट आउट किया है, क्योंकि ये थोड़ा सा महत्वपूर्ण था। तो ये थे बांध देखिए, है ना, जिनकी हमने यहाँ पे अभी चर्चा की। और इसी प्रकार से फ्रेंड्स आपको टॉपिक बाय टॉपिक वीडियो मिलते जाएंगे, आप इसको क्रम से पढ़ते जाइए, नोट्स चाहे बनाते जाइए और या फिर वीडियोस को आप कई बार देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को आपने देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।